नमस्कार, स्वागत है आपका अपने परिवार him rakshak चैनल पर। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज का मॉक टेस्ट पेपर है हिंदी ग्रामर के ऊपर। जो बच्चे HP police constable की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए स्पेशल क्लास है, और जो किसी अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये भी वीडियो इम्पॉर्टेंट रहने वाली है। क्यों? क्योंकि हिंदी ग्रामर के क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे ही जाते हैं और एज it is question ऐसे ही एग्जाम में आते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले आपको स्टूडेंट बता दूं कि यदि आप जेल वार्डर की तैयारी कर रहे हैं और तैयारी के लिए आप मॉक टेस्ट पेपर लगाना चाहते हैं तो इस नंबर पे आपने मैसेज करना है, ठीक है। इस नंबर पे आपने मैसेज करना है, आपको विद न्यू पैटर्न के साथ मॉक टेस्ट पेपर प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ठीक है। Seven eight zero seven eight double two zero four five पे आपने मैसेज करना है। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। दिए गए विकल्पों में से कौन सा शब्द तत्सम है? तो तत्सम कौन सा शब्द है? ऑप्शंस को देखते हुए जहाँ पर ए बी सी डी दी गए हैं, यहाँ पर जो है धूम्र, ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट है, ठीक है। धूम्र जो शब्द है वो क्या है? तत्सम है। अब यहाँ पर हम धूम्र का तद्भव जानते हैं, तो धूम्र का तद्भव जो होता है तो वह होता है धुआं, ठीक है। यदि आपको इसका तद्भव पूछ लिया जाए तो आपने बताना है धुआं। और जो नीचे आपके शब्द दिए गए हैं यहाँ पर हाथ, माला और दूध, ये सारे के सारे जो है तद्भव है, ठीक है। ये सारे के सारे जो है तद्भव है। अब देखिए हाथ का अगर आपसे पूछा जाए कि तत्सम क्या है तो आपने बताना है वहाँ पर हंस, ठीक है, ठीक है। और माला का क्या होता है? मानिक। ये सारे के सारे आपने नोट कर लेने हैं क्योंकि एग्जाम में ऐसे पूछे जाते हैं। हाथ का हस्त, माला का मानिक, ठीक है, माला का मानिक और दूध का दुग्ध, ये भी आपने नोट कर लेना है। ये जो है इनके तत्सम हैं और यहाँ पर जो ऑप्शन में दिए गए हैं बी सी डी, ये तद्भव है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं टू क्वेश्चन। दिए गए विकल्पों में से कौन सा शब्द तद्भव है? ऊपर आपको तत्सम पूछा गया था, सेकंड में आपको तद्भव पूछा गया है। तो ऑप्शंस को देखते हुए यहाँ पर जो ए बी सी डी दिए गए हैं, यहाँ पर ए ऑप्शन जो है करेक्ट है, ठीक है। नीडर जो है आपका तद्भव है। अब यहाँ पर भी हम इसका तत्सम देखते हैं, तो तत्सम जो होता है इसका क्या होता है? निर्धर, ठीक है। निर्धर जो होता है इसका तत्सम होता है। यदि क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि नीडर का तत्सम रूप क्या है तो आपने वहां पर ऑप्शंस को देख के निर्धर पर टिक करना है, ठीक है। अब स्टूडेंट्स मुझे बताइए कि रात्रि का तद्भव क्या होता है, क्योंकि यहाँ पर जो हमने फाइंड करना था वो कौन सा था? तद्भव था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो था करेक्ट था। अब बी सी डी जो है आपके, ये कौन से शब्द हैं, किस में आते हैं, आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ये कमेंट करके ज़रूर बताने हैं, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं।
जिसकी पहले से आशा हो, तो जिसकी पहले से आशा हो उसे क्या कहते हैं? वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको पूछा गया है, तो यहाँ पर जो डी ऑप्शन है प्रत्याशित जो है यहाँ पर सही उत्तर है, ठीक है। इसी से क्वेश्चन आपको पूछ लिया जाए कि जिसकी पहले से आशा ना हो, अगर यहाँ पर आपको ना लगा दिया जाए तो आप कौन सा चूज करोगे? तो यहाँ पर ए ऑप्शन तब आपने टिक करना है, ठीक है। अप्रत्याशित आपने टिक करना है, अगर ना ना हो तो आपने प्रत्याशित करना है, ठीक है। इसी के साथ आपके एक और क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं फोर्थ नंबर पर, अनायास का विलोम क्या है? यहाँ पर आपको एक विलोम पूछा गया है और किसका पूछा गया है? अनायास का। सबसे पहले आपको इसका मतलब ही पता होना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब होता है सरलता से, ठीक है, बिना प्रयास से, बिल्कुल आसानी से। तो यहाँ पर जो है option A B C D दिए गए हैं, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट है, ठीक है। इसका मीनिंग होता है परिश्रम से, यानी कि मेहनत से, ठीक है, कष्टदायक से। तो यहाँ पर इसका ऑपोजिट मीनिंग निकल रहा है ना, ठीक है। अनायास का जो मीनिंग था यहाँ पे सरलता से, और यहाँ पर संयम का जो मीनिंग था वो क्या था? परिश्रम से, मेहनत से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आपका फिफ्थ क्वेश्चन, नीचे दिए गए विकल्पों में से उपसर्ग रहित है। जो उपसर्ग रहित लिखा होता है तो आपको पता करना है कि यहाँ पर जिसका उपसर्ग नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शंस को देखते हुए यहाँ पर जो है ए ऑप्शन सही है, ठीक है। अलमारी जो है उपसर्ग रहित है, यहाँ पर उपसर्ग अलमारी में नहीं है, बाकी बी सी डी में उपसर्ग है। नेक्स्ट देखते हैं आपका सिक्स क्वेश्चन, जिस विकल्प में संज्ञा शब्द नहीं है उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें संज्ञा शब्द नहीं है, ठीक है। जैसे व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक संज्ञा में आते हैं तो आपने यहाँ पर ऑप्शंस को देखना है। देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है आपका यहाँ पर क्या है, एक विशेषता बता रहा है, ठीक है, ये विशेषण में है तो यहाँ पर ये संज्ञा शब्द का रूप नहीं है, ठीक है। बी सी डी है, लेकिन ये कब होगा संज्ञा शब्द में, अगर इसमें प्लस कर दिया जाए ना ता, सुंदरता, तब ये भाववाचक संज्ञा बन सकता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, सुंदर विशेषण है ये, तो यहाँ पर जो संज्ञा शब्द नहीं है ए ऑप्शन में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सेवन क्वेश्चन, त्रुटि छांटिए, ठीक है। तो आपने इसमें जो गलत है वो आपने छांटना है। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर बेकार में, ठीक है, धनवान को व्यर्थ बेकार में सहायता देकर कोई लाभ ना होगा, तो बेकार में जो है यहाँ पर त्रुटि है। नेक्स्ट देखते हैं एट्थ क्वेश्चन, मुहावरे का अर्थ स्पष्ट कीजिए, अंतर में पद खोलना। तो यहाँ पर आपको मुहावरा दिया गया है अंतर में पद खोलना, इसका जो है अर्थ क्या होता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर विवेक से काम लेना, ठीक है। नेक्स्ट टेन क्वेश्चन देखते हैं, नीचे दिए गए विकल्पों में से प्रत्यय रहित है, तो प्रत्यय रहित कौन सा है, तो आपने पता करना है इन ऑप्शन में से। तो प्रत्यय रहित का अर्थ होता है कि जिसमें प्रत्यय नहीं है, ठीक है। तो कुख्यात में प्रत्यय नहीं है, इसमें उपसर्ग है, कु का अर्थ होता है बुरा, ठीक है, कु का अर्थ होता है बुरा और इसका ये उपसर्ग है।
लेकिन इसमें प्रत्यय नहीं है। अब आपका जो ख्यात है ना, ये इसका मूल शब्द है। यदि क्वेश्चन में पूछा जाए कि कुख्यात का मूल शब्द क्या है, तो ख्यात इसका मूल शब्द है और जो उपसर्ग है वह कु है, लेकिन इसमें प्रत्यय नहीं है, ठीक है। और इसी के साथ आपने इसका मीनिंग भी याद रखना है कि इसका अर्थ होता है बदनाम, ठीक है। इसका अर्थ होता है बदनाम। यदि अर्थ पूछ लिया जाए तो आपने बदनाम पे टिक करना है। नेक्स्ट देखते हैं इलेवन क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से पुल्लिंग का चयन कीजिए। तो पुल्लिंग का चयन करना है, जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन दिया जाता है ना, तो आपने कैसे पता करना है, अच्छा और अच्छी लगाकर, ठीक है, या फिर मेरा मेरी लगाकर। अब आपको मैं बताती हूँ कि आपने कैसे अटेम्प्ट करना है ये क्वेश्चन। देखिए, दही हमने खाया तो दही हमें अच्छा लगा, हम दही अच्छी लगी ऐसा कुछ बोलते हैं नहीं है ना, तो अच्छा जो है आपका पुल्लिंग में आता है। देखिए यहीं से आपका क्वेश्चन फाइंड हो गया। तो ए ऑप्शन जो है हमने क्या ढूंढना था, पुल्लिंग। बाकी देखिए कोयल अच्छी लग रही है, है ना, कोयल अच्छा गा रही है, मेरी कोयल सुंदर है। देखिए मेरा और मेरी से भी आपका डिफाइंड हो रहा है क्वेश्चन। मुर्गी, मुर्गी अच्छी है या मुर्गी अच्छा है हम बोलेंगे नहीं ना, तो अच्छी में स्त्रीलिंग वाले और अच्छा में पुल्लिंग वाले, मेरी में स्त्रीलिंग में और जो मेरा है पुल्लिंग में जाएंगे, ठीक है। हवा, हवा जो है आपकी अच्छी चल रही है, हवा अच्छा चल रहा है ऐसे तो हम नहीं बोलेंगे ना। तो आपने सेंटेंस जब यूज़ करना है बोलने में तो कैसे यूज़ करना है, हवा अच्छी चल रही है, जहाँ पे अच्छी यूज़ हो गया वो स्त्रीलिंग में चला जाएगा, ठीक है, और जहाँ पर अच्छा यूज़ हो गया वहाँ पर क्या वो पुल्लिंग में चला जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा इजी लगेगा जब भी आप एग्जाम में अटेम्प्ट करोगे इसको, ठीक है। ऐसे ही आपने अटेम्प्ट करना है। कैसे करना है, दही अच्छा है, कोयल अच्छी लग रही है, ठीक है, या फिर सुंदर गा रही है, या फिर मेरी कोयल सुंदर है, मुर्गी अच्छी है और हवा अच्छी चल रही है, ठीक है, दही अच्छा है तो पुल्लिंग में आता है अच्छा, ठीक है। इसी के इसी के साथ जो ऑप्शन नंबर ए है ना आपका करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेल्व क्वेश्चन, जो सुना ना गया हो, तो जो सुना ना गया हो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर अश्रुत जो है सही उत्तर है। नेक्स्ट देखते हैं थर्टीन नंबर पर, जिसका जन्म ना हुआ हो, तो जिसका जन्म ना हुआ हो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर अजन्मा सही है, ठीक है। इसी के साथ क्वेश्चन जो है एग्जाम में इसके रिगार्डिंग बार बार जो पूछे जाते हैं, वाक्यांश के लिए एक शब्द है तो जन्म के रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, एक क्वेश्चन आपने इसी के साथ नोट करना है, जिसका जन्म पहले हुआ हो, ठीक है, जिसका जन्म पहले हुआ हो तो उसे क्या बोलते हैं, अग्रज, ठीक है। ये भी आपने नोट कर लेना है क्योंकि ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, ठीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ये भी नोट करना है। और जिसका जन्म जो है बाद में हुआ हो तो उसे अनुज बोलते हैं, ठीक है, जिसका जन्म बाद में हुआ हो तो उसे अनुज बोलते हैं, बाद वाले को अनुज और पहले वाले को अग्रज, ठीक है। और जिसका जन्म ना हुआ हो उसे अजन्मा कहते हैं। ये तीन जो है वाक्यांश के लिए शब्द इंपॉर्टेंट है, आपने अभी लिख लेने हैं और इसको याद भी कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं फोर्टीन क्वेश्चन, फोर्टीन क्वेश्चन है आपका, वृक्ष का पर्यायवाचक शब्द क्या है? तो वृक्ष का पर्यायवाचक शब्द यहाँ पर जो है ऑप्शंस को देखते हुए देखिए, ऑप्शन जो है आपको दिए रखे, दिए रखे हुए हैं, यहाँ पर जो है सी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। अगम जो है वृक्ष का पर्यायवाचक शब्द है। अभी नोट करें और क्या होते हैं वृक्ष के पर्यायवाचक शब्द, तरु, पेड़, पादप, विटप, दर्यक्त, ठीक है, शाखी, द्रुम, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। देखिए तरु जो है ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, ठीक है, विटप ये भी, ठीक है, और पेड़ तो आपको इजी लगेगा। अगम देखिए ये जो है वृक्ष का क्या है, पर्यायवाचक शब्द है, तो आपने नोट कर लेने हैं तरु, अगम, पेड़, पादप, विटप, दर्यक्त, शाखी, द्रुम, ये सारे के सारे जो है वृक्ष के पर्यायवाचक शब्द हैं। इसी के साथ आपको जो ऑप्शंस दिए गए हैं ना यहाँ पर, अनुचर, अनुचर जो होता है किसका पर्यायवाचक शब्द है? तो अनुचर शब्द होता है गुलाम का, ठीक है। पर्यायवाचक शब्द किसका होता है? गुलाम का, यानी कि नौकर का, दास का। देखिए और कितने मीनिंग आ गए इसके, है ना, दास का। इसी के साथ आपने कितने सारे पर्यायवाचक लर्न कर लिए अभी, ये तो इजी थे, अनुचर का दास, गुलाम और नौकर, ठीक है। अब यहाँ पर आपको दिया गया है एक सुरभि, ठीक है। सुरभि जो होता है किसका पर्यायवाचक शब्द होता है? और मोही, ठीक है, ये भी किसका पर्यायवाचक शब्द है? ये दोनों एक ही के पर्यायवाचक शब्द है, गाय के, ठीक है, गाय के। फिफ्टीन क्वेश्चन देखते हैं, बादल का पर्यायवाचक शब्द। बादल का पर्यायवाचक शब्द जो है क्या है इसमें? ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर सही है, ठीक है, इजी था। बादल का मेघ जो है क्या पर्यायवाचक शब्द है। इसी के साथ आपने नोट कर लेने हैं कुछ और इम्पोर्टेंट पर्यायवाचक शब्द, ठीक है। आपने ये नोट करना है मेघावली, ठीक है, मेघावली और जलधर, जलधर, वारिधर, वारिधर और अंबुज, सॉरी अम्बुद, ठीक है, द. एक अम्बुद को इजी तरीके से आप याद कर सकते हैं, इसके लास्ट में जो है द और बीच में बादल के भी द आता है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन में दिया था ना अंबर, तो जिस बच्चे ने एक टाइम में रीड किया होगा ना पर्यायवाचक को, तो उसको कंफ्यूजन लगेगा। यहाँ पर अंबर भी हमने कहीं रीड किया था, बादल का हो सकता है। तो जिस बच्चे ने ध्यान से पढ़ा होगा ना कि अम्बुद था पर्यायवाचक बादल का, ध जिसके बीच में ध होगा और बादल के बीच में भी ध होगा, तो वहां पे आपने टिक करना है, ठीक है। अम्बुद पे कंफ्यूजन हो जाती है कई बार, तो बादल का अम्बुद पर्यायवाचक शब्द है। नेक्स्ट जो है आपको ऑप्शंस दिए गए, यहाँ पर जल्दी ऑप्शन दिया गया है। ये जो है आपका समुद्र का पर्यायवाचक शब्द है। किसका पर्यायवाचक शब्द है? समुद्र का। समुद्र को और हम सागर भी बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं? सागर भी बोलते हैं, और क्या बोलते हैं? उदती भी बोलते हैं, ठीक है। ये जो है इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये कई बार पेपर में पूछा गया है। जलधि भी बोलते हैं, ठीक है, समुद्र को हम और जलधि भी बोलते हैं, और क्या बोलते हैं? एक आया हुआ पेपर में पारावर, ठीक है, पारावर, ये भी जो है समुंदर को बोला गया है, ठीक है, ये समुंदर का पर्यायवाचक शब्द है। ये सारे इंपॉर्टेंट थे, आपने नोट कर लेने हैं। अब एक ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पर अंबर और मगवा। देखिए मगवा जो है इंद्र का पर्यायवाचक शब्द है, ठीक है, किसका पर्यायवाचक शब्द है? इंद्र का। इंद्र को और क्या बोलते हैं पर्यायवाचक शब्द? सुरेश, देवराज, महेंद्र, ठीक है, वासव, ये सारे के सारे जो है मेघवा के, मगवा के जो है पर्यायवाचक शब्द हैं। आपने एक याद रखना है पहले, मगवा इंद्र का पर्यायवाचक शब्द है, ठीक है। अंबर किसका है? अंबर जो है आपका आकाश, ठीक है, किसका पर्यायवाचक शब्द है? आकाश का। और क्या क्या बोलते हैं? गगन, नव, व्योम, ठीक है। व्योम जो है ना कई बार पेपर में पूछा गया है, व्योम ये किसका पर्यायवाचक शब्द है? आकाश का, ठीक है, अंबर का। यहाँ पर जो डी ऑप्शन दिया गया है आपको, ठीक है, नव, नव ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ये सारे के सारे जो है इंपॉर्टेंट है, इसी के साथ आपने नोट कर लेने हैं डी ऑप्शन के साथ। अंबर, आकाश, गगन, व्योम, नव, ये सारे के सारे नोट कर लें। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सुपुरुष में कौन सा समास है? तो यहाँ पर जो है सुपुरुष में सिक्सटीन क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट है, कर्मधारय समास है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सेवनटीन क्वेश्चन, किस समास के दोनों शब्दों के समानाधिकार समानाधिकरण होने पर कर्मधारय समास होता है? तो सेवनटीन का यहाँ पर जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो है तत्पुरुष जो है यहाँ पर सही उत्तर है। नेक्स्ट देखते हैं भानुदय में प्रयुक्त संधि का नाम है। तो भानुदय में प्रयुक्त संधि का नाम जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट है, ठीक है। दीर्घ संधि है, बड़ी ऊ की मात्रा लगी है, ठीक है, बड़े ऊ की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा जब बीच में कहीं हो तो हम इजी से पहचान कर सकते हैं कि वो दीर्घ संधि है। अगर आपको ऑप्शन में दीर्घ संधि ना दिया हो, वहाँ पर स्वर संधि लिखा हो तो आप वहाँ पे भी टिक कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये स्वर का ही टाइप है दीर्घ संधि, तो स्वर हो वहाँ पे भी टिक कर सकते हैं, ठीक है, दीर्घ की जगह पे स्वर पे भी। नेक्स्ट देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उच्चारण में प्रयुक्त संधि का नाम है। तो उच्चारण शब्द में प्रयुक्त संधि का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ए ऑप्शन जो है यहाँ पर सही है, व्यंजन संधि, ठीक है। अब उच्चारण का संधि विच्छेद भी देख लें, उत, ठीक है, उत जमा चारण जो है इसका संधि विच्छेद है, ठीक है, यहाँ पे हलंत लगता है नीचे, ठीक है, उत जमा चारण जो है इसका संधि विच्छेद है और इसमें व्यंजन संधि है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी नंबर पर, निम्न में से उपसर्ग रहित शब्द है। देखिए हर एक क्वेश्चन में आज उपसर्ग रहित पूछा गया है तो कंफ्यूजन नहीं होना है, जिसमें उपसर्ग नहीं है आपने बताना है। तो ऑप्शंस को देखते हुए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है आपका करेक्ट है। देखिए ये बीएड के एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा गया है, ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है रिपीटेड होते हैं, कई बार एग्जाम्स में आते हैं, ऐसे ही ऐसे चीज आ जाते हैं, तो आपने ध्यान से क्वेश्चन को देखना है। यहाँ पर जो है ना सुरेश में क्या है, ये उपसर्ग नहीं लगा इसमें, ठीक है। सुयोग में, विदेश में, अत्यधिक में, यहाँ पर सु है, यहाँ पर वी है, ठीक है। यहाँ पर जो है अत्यधिक में अति है उपसर्ग, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि विदेश में वी है और सुयोग में सु है, तो इसमें सभी में उपसर्ग है, लेकिन सुरेश में नहीं है। और अगर सुरेश का कहीं पूछ लिया जाए ना कि इसमें संधि कौन सी है, तो सुरेश में गुण संधि है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। कौन सी संधि है? गुण संधि है, ये भी इंपॉर्टेंट है। कई बार सुरेश के रिगार्डिंग संधि भी पूछी जाती है, तो गुण संधि आपने याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं आपका चिराय शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो इसमें उपसर्ग पूछा गया है, तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, ठीक है। चिर जो है इसका उपसर्ग है, उपसर्ग आगे लगता है शब्द के और प्रत्यय पीछे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आपका ट्वेंटी टू क्वेश्चन, हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो सबसे अधिक प्रसिद्ध यहाँ पर आता है ना, तो वहाँ पर आपने हमेशा टिक करना है। कहाँ पर? ब्रज भाषा किस रूप से सबसे अधिक प्रसिद्ध, प्रसिद्ध यानी कि काव्य भाषा, ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। कई बच्चे राजभाषा लिख देते हैं ना, तो नहीं, जब प्रसिद्ध पूछा गया है तो काव्य भाषा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन, एक मने के दुई बटवे रहीन, ओह मा लहरा अपने बाप से कहिस, दादा धन मा जवन हमर बखरा लागत होई तवन हमका दे दे। तो इस हिंदी अवतरण में कौन सी बोली बोली गई है? तो ये जो क्वेश्चन है बीएड एंट्रेंस एग्जाम में भी आया था, और पीछे आपको मैंने एक सुरेश वाला क्वेश्चन जो करवाया है उपसर्ग रहित जो था पूछा गया, वो भी बीएड एंट्रेंस में इस बार क्वेश्चन आया था, और पीछे भी ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं, ठीक है। तो रिपीटेड होते हैं, as it is question exam में पूछे जाते हैं, तो इनको आपने नहीं छोड़ना है, अच्छे से अटेम्प्ट करना है यहाँ पर भी, और बार बार रिवाइज भी करना है, ठीक है। तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट है, अवधि बोली, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आपका ट्वेंटी फोर क्वेश्चन, सरकार मुझे नौकरी से मत निकालिए। तो नौकरी से मत निकालिए, से जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपने कारक बताना है, तो ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर आपादान, ठीक है, आपादान से, ठीक है, यहाँ पर करेक्ट है। आपने अगर कारक का टेबल किया होगा ना लर्न, तो ही आपको ये क्वेश्चन अच्छे से आएंगे। अगर आपने अभी तक नहीं लर्न किया है तो पहले उसे लर्न करिए, तभी आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर से जो है आपादान, ठीक है, आपादान कारक है। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी फाइव, राम क्रिकेट खेलता है पर अच्छा नहीं। तो ये जो है आपका कौन सा वाक्य है? तो ऑप्शन नंबर ट्वेंटी फाइव का यहाँ पर जो है बी सही है, ठीक है, संयुक्त वाक्य में। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी सिक्स, स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं। देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन एज इट इज ऐसे ही पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मूर्धन्य व्यंजन जो है सी ऑप्शन करेक्ट है, ड ड़, ठीक है। ये आपने मूर्धन्य व्यंजन जान लिए। अब मुझे अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि इसमें कौन सी व्यंजन है, ठीक है, यानी कि आपने उच्चारण स्थान बताने हैं, घ घ झ झ और प फ। जल्दी से कमेंट करें, यदि आपने उच्चारण स्थान अच्छे से पढ़े होंगे तो आपने अभी कमेंट करके मुझे बताने हैं, ठीक है। ये आपकी रिवीजन भी हो जाएगी साथ में कि आपने अच्छे से पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। नेक्स्ट देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन।
ए ए वर्ण क्या कहलाते हैं? तो यहाँ पर जो है ऑप्शंस को देखते हुए 27 का जो सही उत्तर है डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर सही है। देखिए जब भी आपने उच्चारण स्थान पढ़ने हैं तो आपने बोल करके अच्छे से समझ के पढ़ने हैं, ठीक है। किसकी नाक से आवाज़ आ रही है, किसकी टाइम जीभ फोल्ड होकर जा रही है, ठीक है, कौन से शब्द होठों से बोले जा रहे हैं, इस तरीके से आपने लर्न करना है, तभी आपको ये लर्न होंगे अच्छे से, ठीक है। इसको बार बार पढ़ना है और बोल करके देखना है कि हम किन चीज़ों का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, बोलते टाइम पे, तभी ये आपको ईजी लगेंगे। ऐसे आप रट्टा नहीं मार सकते हैं। उच्चारण स्थान का पूरा टेबल अच्छे से लर्न करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आपका ट्वेंटी एट, जोहर खुलना का अर्थ है। जोहर खुलना का अर्थ क्या है? यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ठीक है। वेद का पता लगना यानी कि जोहर खुलने का अर्थ है। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी नाइन, निराला की कविता जूही की कली का उदाहरण है। तो यहाँ पर आपने छंद बताना है, तो छंद कौन सा है? यहाँ पर ट्वेंटी नाइन का सी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, मुक्त छंद है। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी क्वेश्चन, नवल सुंदर श्याम शरीर में कौन सा अलंकार है? अलंकार भी पूछे जाते हैं, छंद भी पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट है, ठीक है, उल्लेख अलंकार है। लास्ट में आपका होमवर्क देख लेते हैं। गुड़दौर का सही संधि विच्छेद है, तो यहाँ पर आपने संधि विच्छेद बताना है। सेकंड क्वेश्चन है, समास का शाब्दिक अर्थ है, तो दोनों का आपने मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताना है, ठीक है। दोनों इजी है और सही से आपने उत्तर इसका बताना है। स्टूडेंट्स देखिए, मॉक नंबर टू जो हिंदी का रहा हमारा, उसमें मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था कि शब्द में आपने एक वचन बताना था इन शब्दों में, ठीक है। इन शब्दों में आपने एक वचन बताना था, माफ़ी चाहूँगी, ऑप्शन नंबर ए नहीं रहेगा इसमें, ठीक है। जो सही होगा, करेक्ट उत्तर होगा इसका जो, वो होगा सी ऑप्शन, ठीक है। तेल जो है इसमें एक वचन है, क्यों है? देखिए जो भी द्रव्य की सूचनाएं बताते हैं ना, वो हमेशा किस में जाते हैं? एक वचन में जाते हैं। ये आपने नोट रखना है हमेशा कि जो भी द्रव्य की सूचना बताते हैं वो हमेशा किस में जाते हैं? एक वचन में जाते हैं, है ना, लिक्विड फॉर्म में तेल जो है। इसी के साथ आपने और कौन से शब्द याद रखने हैं, जैसे घी, ठीक है, पानी और लस्सी हम पीते हैं, ठीक है, दूध, रायता, ये सारे के सारे द्रव्य की सूचना बताते हैं, ठीक है। घी, पानी, लस्सी, दूध, रायता, ये सारे नोट कर लें। इसकी जगह ऑप्शन दिया हो तो आपने हमेशा टिक लगाना है कहाँ पर? एक वचन में। इसके साथ आप ऑप्शन देखिए जो ए, ए दिया है, बी दिया है और डी, ये जो है आपके किस में जा रहे हैं? बहुवचन में। किस में जा रहे हैं? बहुवचन में। और ये किस में आ रहे हैं? पुल्लिंग संज्ञाओं में आ रहे हैं, ठीक है। ये पुल्लिंग संज्ञाओं में आ रहे हैं, ये पुल्लिंग, ये भी पुल्लिंग है और ये भी पुल्लिंग है। और ये जो है हमेशा क्या रहते हैं? बहुवचन रहते हैं, ठीक है, हमेशा, ये हमेशा बहुवचन रहते हैं। और इसके साथ जो और भी बहुवचन रहते हैं, हमेशा रहते हैं, वो कौन कौन से शब्द हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं? जैसे कि हस्ताक्षर, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है, ठीक है। अक्षत, ठीक है, अक्षत नोट कर लें, इंपॉर्टेंट है ये वर्ड, ठीक है। लोग, इसीलिए आपको बता रही हूँ क्योंकि ये भी एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। बाल, ठीक है।
और क्या है आपका? आंसू, ठीक है, ये एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। एक और नोट कर लें आप, भाग्य, ठीक है, भाग्य और धाम, ये इम्पोर्टेंट है और एग्ज़ाम में कई बार पूछे गए हैं। एक बार रिपीट कर देती हूँ, जैसे भाग्य, धाम, लोग, हस्ताक्षर, आंसू, बाल, ठीक है, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं, इसी क्वेश्चन के साथ आपने नोट कर लेने हैं। I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो सी था इसका सही रहेगा। इसी के साथ हमारे क्वेश्चन जो है थर्टी यहाँ पे समाप्त होते हैं, ठीक है। और यदि आपको ये Video पसंद आई हो, Video को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट Video के साथ। धन्यवाद।